कामां मेवात क्षेत्र में आए दिन होने वाली गौतस्करी का कारवां बढ़ता ही जा रहा है और गौतस्करी को रोकने के लिए हालाँकि पुलिस दिन रात सतर्क है, लेकिन फिर भी गौतस्करी थमने का नाम नहीं ले रही है। मेवात के कामां थाना पुलिस को देर रात उस समय बड़ी सफलता हाथ लग गई जब हरियाणा से गोवंश से भरे ट्रक का पीछा करते आ रही हरियाणा पुलिस की सूचना पर कामां थाना पुलिस ने घेराबंदी कर तस्करी कर ले जाए जा रहे चालीस गौवंश से लदे ट्रक को गौ तस्करों के कब्जे से मुक्त करा लिया, लेकिन गौ तस्कर अंधेरे का फायदा उठाकर खेतों में होकर भाग निकले। कामां थाना अधिकारी प्रभाती लाल ने बताया कि देर रात्रि को करीब तीन बजे हरियाणा पुलिस ने सूचना दी कि, कि गौ तस्कर ट्रक में गोवंश लादकर राजस्थान में प्रवेश कर गए हैं और वे कामा की तरफ आ रहे हैं, जिस पर कामां थाना पुलिस ने भी कामां कोसी मार्ग पर नाकाबंदी कर दी। सुबह करीब चार बजे जब हरियाणा पुलिस गौ तस्करों का पीछा करती हुई आ रही थी तो कामां कोसी मार्ग पर गांव अकाता के निकट आगे से घेराबंदी कर रही राजस्थान पुलिस को देखकर गौ तस्कर हड़बड़ा गए। वो इसी हड़बड़ाहट में गोवंश लदा ट्रक बिजली के खंभे से टकरा गया और गौ तस्कर अंधेरे का फायदा उठाकर फरार हो गए। पुलिस ने मौके से जब्त ट्रक को हरियाणा पुलिस के हवाले कर दिया और मुक्त गौवंश को गौशालाओं में शिफ्ट कर दिए गया है। साथ ही फरार हुए गौ तस्करों की तलाश जारी है, जिनका अभी तक कोई सुराग नहीं लग सका है।
थी सर?
आज रात को साढ़े तीन बजे फिरोजपुर झिरका के एसएचओ का मेरे पास रात को फोन आया कि एक बड़ा चक्का ट्रोला है जिसमें गौ तस्करी की गायें हैं, वो आपकी तरफ आ रहा है। इस पर मैंने हमारे जाब्ते की मदद से थाने के सामने और कोसी चौराहे पे हमने उन अपने जाब्ते को अलर्ट किया और जाब्ता हमने साथ लिया। आगे दिलावटी चौकी पे भी हमने नाकाबंदी करवाई, वहाँ दो तीन ट्रक ने आड़े तिरछे खड़े करवा दिए। लेकिन गौ तस्कर बहुत तेज गति से उस वाहन को चलाते हुए उदाका से आगे अकाता गांव है उस तरफ मुड़ गए। हमने गाड़ी का पीछा किया, लेकिन उस गाड़ी ने पोल में टक्कर मार के और वो गाड़ी रुक गई। हमारे आदमी भी उसमें बाल बाल बचे, लेकिन अपनी पुलिस की सक्रियता से कम से कम पैंतालीस और पचास के बीच में उसमें गाय थी, उनको हमने बचा लिया।
तो गाय हरियाणा पुलिस ले गई या कहाँ?
हाँ, हरियाणा पुलिस हरियाणा से ही आई थी वो गाड़ियाँ और हरियाणा से ही वो गौ तस्करी हुई थी। हमने उनकी मदद की है और जो गाय थी वो उनको सुपुर्द कर दी।